इस smartphone का आज मैं Loudspeaker चेंज करने वाला हूँ। काफ़ी इजी सा प्रोसेस है, आप भी घर पे कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, वो सारी बातें मैं इस video में आपको बताऊंगा। ये फ़ोन है मेरे पास में Asus का Max Pro M1, one of my favourite smartphone. काफ़ी यूज़ किया है मैंने इसको, लेकिन फिलहाल में जो इसका Loudspeaker है उसकी वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुकी है, तो इससे में मुझे इसका Loudspeaker चेंज करना पड़ेगा। और ये जो Loudspeaker है मुझे मार्केट में नहीं मिला, इसलिए मैंने इसे ऑनलाइन खरीद लिया है अमेज़न पे। अगर आपको भी इसे खरीदना है मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो ये रिप्लेसमेंट Loudspeaker मैंने यहाँ पे मंगवा लिया है, फिलहाल में मैं इसे चेंज करने वाला हूँ। कैसे करना है ये सारा प्रोसेस मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको इस smartphone का जो Loudspeaker लगा हुआ है उसकी वॉल्यूम सुनाता हूँ। तो अभी Loudspeaker चेंज नहीं किया है, आवाज़ तो आ ही नहीं रही है, मानो बिल्कुल दबी हुई आवाज़ है। अब इसका Loudspeaker चेंज करते हैं। सबसे पहले फ़ोन को हम जो है यहाँ पे ऑफ कर देते हैं। अब इसके बाद में हम सबसे पहले जो है इसकी सिम ट्रे को बाहर निकालेंगे। अब जो मेन प्रोसेस है यही सारा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे गलती कर दी तो फ़ोन गया। अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है तो आप फिर किसी टेक्नीशियन के पास जाके उनसे करवाइए ये काम, खुद मत करना, क्योंकि कई बार क्या होता है लोग बैक कवर खोलने की जगह स्क्रीन ही उखाड़ देते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत क्लियरली ध्यान देना है कि आपको बैक कवर बाहर निकालना है, स्क्रीन को नहीं उखाड़ना है, क्योंकि ये गलती काफ़ी लोग करते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है इन चीज़ों की, मत करना, नहीं तो फिर आप सोचोगे कि भाई मैंने क्या किया और फ़ोन ख़राब कर दिया। Loudspeaker चेंज करने का तरीका बता रहा हूँ। बैक कवर को ओपन करना है और इसका बैक पैनल कोई ग्लू से यहाँ पे नहीं लगा हुआ, ईजिली ओपन हो जाता है। मेरे पास में इस समय कोई टूल नहीं है तो मैंने एक पुराना सिम कार्ड लिया है और धीरे धीरे इसको स्लाइड किया है। कोई भी मेटल की चीज़ यूज़ मत करना यहाँ पे, प्लास्टिक का ही कोई भी चीज़ यूज़ करना इस तरीके से। और यहाँ पे बैक बॉडी जो है वो धीरे से खुल जाएगी। ये काम काफ़ी इत्मीनान से करना है, काफ़ी धीरे से करना है और उसके बाद में आपका बैक पैनल जो है इस तरीके से निकल जाएगा। तो यही क्रिटिकल स्टेप है, यहीं पे आपको ध्यान रखना है। ये काम आपने कर लिया तो Loudspeaker आप इजीली चेंज कर पाओगे। इसके बाद में अगर आपका चार्जिंग वाला कनेक्टर भी खराब है उसको भी आप इसी तरीके से चेंज कर सकते हो। ये रहा मेरा रिप्लेसमेंट वाला Loudspeaker जो मेरे पास में इस समय, दोनों में ऑलमोस्ट सेम तरीके का है, तो फिटिंग यहाँ पे आराम से हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे कुछ स्क्रूज लगे हुए हैं जिनको मैं फटाफट से ओपन कर देता हूँ। ये स्क्रू मैंने खोल दिए। इसके बाद में इजीली ये Loudspeaker वाला जो एरिया है यहाँ पे आपको एक्सेस मिल जाएगा इसका, और ये Loudspeaker आप यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर आपको इसका चार्जिंग प्लेट चेंज करना है तो ये नीचे वाला हिस्सा आपको खोलना पड़ेगा। फिलहाल मुझे ज़रूरत नहीं है, अगर आप कहेंगे तो मैं video बना दूंगा उसके ऊपर। काफ़ी सारे smartphone में इसी तरीके से Loudspeaker चेंज हो जाता है। अब फटाफट से यहाँ पर रिप्लेसमेंट वाला जो Loudspeaker है उस और जो ओरिजिनल Loudspeaker है दोनों को मैंने देख लिया है, ऑलमोस्ट सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। रिप्लेसमेंट वाला जो Loudspeaker है यहाँ पे उसको मैं फटाफट से यहाँ पे लगा रहा हूँ, तो एक बार आप यहाँ पे देख लीजिए। मैंने आपको बैक पैनल के बारे में जो चीज़ें बताई हैं कि बैक पैनल रिमूव करते हुए आपको जो सावधानी रखनी है वो आपको रखनी ही है, और काफ़ी सारे लोग ये काम कर लेते हैं। नहीं तो Loudspeaker आपको क्योंकि ऑनलाइन मिल जाएगा, ऑफलाइन में नहीं मिलता, आप Loudspeaker मंगवा सकते हैं और अपने आसपास में कोई भी मोबाइल रिपेयर शॉप है तो वहाँ पे जाके आप लगवा सकते हैं। ये Loudspeaker replacement वाला मैंने यहाँ पे लगा दिया है और यहाँ पे स्क्रूज जो हैं उनको फटाफट से मैं जो है टाइट कर देता हूँ और उसके बाद में इसका बैक पैनल लगा देता हूँ। मैं एक बार फिर से आपको दिखा रहा हूँ कि ये जो Loudspeaker है ये बहुत ही ईजिली यहाँ पे लग जाता है, प्रॉपर इसमें स्लॉट लगा हुआ है, तो ईजिली यहाँ पे जो रिप्लेसमेंट Loudspeaker है काफ़ी अच्छी फिटिंग इसकी आ गई है। अब मैं यहाँ पे स्क्रूज जो है वापस लगाता हूँ और उसके बाद में यहाँ पे फिर मैं आपको बैक पैनल वापस लगा के दिखाता हूँ। तो स्क्रूज मैंने लगा दिए हैं। बैक पैनल लगाते हुए भी आपको वापस से ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार ये चीज़ होती है, वैसे होती नहीं है लेकिन कई लोगों के साथ में हो जाता है। बैक पैनल लगाते वक्त यहाँ पे जो वॉल्यूम के बटन्स और लॉक कीज़ के बटन है ना, कई लोग उनको भी तोड़ देते हैं, तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो सिंपल सा तरीका है, इस तरीके से टेढ़ा करके थोड़ा सा लगाइए और उसके बाद में इसको टक टक कर दीजिए, बस दबा दीजिए और आपका जो बैक पैनल है वो फ़ोन के साथ में आपका ईजिली जो है फिक्स हो जाएगा। और एक बार क्रॉस चेक कर लीजिए कि आपके जितना भी एरिया है कोई भी एरिया छूटा तो नहीं है, तो इसलिए अच्छे से मैंने इसको दबा दिया है। बैक पैनल यहाँ पे लग चुका है। फ़ोन को अब मैं फटाफट से बूट करता हूँ। फ़ोन जब तक बूट हो रहा है वीडियो को लाइक कर दो। इस तरह की यूजफुल videos भी लाता हूँ मैं गैजेट्स रिव्यूज़ के साथ में। और अब Loudspeaker चेंज के बाद में इसकी वॉल्यूम आप सुन लो किस तरह से रिजल्ट आ रहे हैं।
BR Tech Films आपका स्वागत है और हमेशा की तरह इस बार भी ये वीडियो कमाल का ही होने वाला है। नए नए गैजेट्स हर।
तो होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए वीडियो को, और अगर इस फोन का Loudspeaker चेंज करना चाहते हैं और आप खरीदना चाहते हैं Asus Max Pro M1 का, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मैं अगले वीडियो में मिलूंगा कुछ नए गैजेट्स रिव्यूज के साथ में।